कटनी कोतवाली थाना क्षेत्र में गायत्री नगर गोपाल बाग निवासी दुग्ध व्यवसायी सौरभ सिंह की दुकान पर कट्टे से फायर करने वाले आरोपी गोलू सिंह ठाकुर को गिरफ्तार करने में पुलिस को सफलता हाथ लगी है। कोतवाली टीआई अजय प्रताप सिंह ने बताया कि सौरभ जब अपनी नीरज टॉकीज मोड़ पर स्थित दूध की दुकान में बैठा था, तभी वहाँ पर गोलू ठाकुर आया और सौरभ सिंह से शराब पीने के लिए पैसों की मांग किया। सौरभ सिंह द्वारा पैसे देने से मना करने पर उसे माँ बहन की गंदी गंदी गालियाँ देते हुए मारपीट किया और दहशत फैलाने की नीयत से अपने पास रखे देशी कट्टे से एक राउंड फायर किया जो गोली दुकान के काउंटर में जाकर लगी। आरोपी घटना कारित करने के बाद मौके से फरार हो गया। सौरभ सिंह की रिपोर्ट पर थाना कोतवाली कटनी में अपराध दर्ज कर विवेचना में लिया गया। पुलिस अधीक्षक सुनील जैन के मार्गदर्शन में एवं अति पुलिस अधीक्षक मनोज किड़िया, नगर पुलिस अधीक्षक विजय प्रताप सिंह के मार्गदर्शन में थाना प्रभारी कोतवाली अजय बहादुर सिंह को टीम बनाकर तत्काल आरोपी को गिरफ्तारी किए जाने हेतु निर्देशित किया गया। थाना प्रभारी और पुलिस टीम ने आरोपी दीपक उर्फ गोलू ठाकुर पिता गजराज सिंह उम्र 31 वर्ष निवासी पाठक वार्ड थाना रघुनाथगंज हाल निवासी गणेश चौक कटनी को आधार कप कटनी से गिरफ्तार किया गया। आरोपी के कब्जे से घटना में प्रयुक्त किया गया एक नग देशी कट्टा व एक जिंदा कारतूस भी बरामद किया गया है। आरोपी के विरुद्ध पूर्व से थाना कोतवाली कटनी में तेरह आपराधिक प्रकरण पंजीबद्ध होना पाए गए हैं।
गोलीकांड के आरोपी उसे कब गिरफ्तारी की गई?
गायत्री नगर में पच्चीस सात को गोलू ठाकुर ने एक घटना की थी जिसमें उसने काउंटर पर गोली चलाई थी। उस पर अपराध दर्ज करके और हमने टीम पतासाजी के लिए लगाया, जो हमने सत्ताईस सात बाईस को आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। उसके पास से एक कट्टा और कारतूस भी बरामद किया है।